प्रवाही के चलते नवजात की मौत प्रसव के लिए आई महिला से रुपए ठक कर अस्पताल से भगाया संभल जोला चाप की लापरवाही के चलते नवजात की मौत प्रसव के लिए आई महिला से रुपए ठक कर उसे अस्पताल से भगा दिया दूसरी जगा प्रसव के दोरान नवजात शिशू की हुई मौत मा की हालत गंधीर है परीजनों ने जोला चाप पर गंधीर आरोप लगाए हैं परीजनों ने आरोपी के खिलाफ पुलिस में शिकायत दे दी है आरोपी डॉक्टर अस्पताल में ताला लगा कर फरार हो गया है परीजनों ने अस्पताल पर किया हंगामा अस्मौली ठानक शेफर के ओवरी का मामला क्या नाम आपका क्या मामला है यह जब अपने बहुत है इस निकाल कर दो हुआ है ली-टी इसका यह है कि आपका क्यानला है उसका क्यां प्रसक्रीं बारा वजे उसने बञ़ती कर रहा है वह कहिए सामतर्व डिलेवरी हो जाएगी डिलेवरी नियुक्त आरा लागी कि लिवोर्गय मैं वह उसको जब बच्चर पैता होने किरिण लेके गई थी नवो तो उसक साथ में कोई नर्स नहीं थी उसने दो लड़के लड़की के पेट पूर ने चड़ा रखे तो उपर पेट दमाने के लिए और उससे कही न तो और अगू डाड रही थी और जित्ती भी लेड़ी से थी न उनको सब कूल ने बहा लिकलवा दिया हमने लिका लेगी जब अर्यस जब कोई दो लोग इसी जट्चा के पेट पेट दवाएंगे तो बच्चे जिंदा थोड़ी राएगा बच्चे तो खुद ही मर जाएगा तो आप लोगों कोई कानुन कारवाई की आप देखो एफायर कप में आ रहे हैं और को चोड़का हम आये ना तो छोड़का उससे पहले पहले छोड़का वागए कोई भी ना पूर अस्पिताल बंद पढ़ांदस है आप खुछ जा के देख लो किस गाहों की घटना है यह चनवार की दीदी है मेरी मिस्टर बडी जो अस्पिताल है किस गाहों में यह ओबरी में